हेलो फ्रेंड, मैं Indrajit Kumar एक बार दोबारा से आप लोगों को स्वागत करता हूं अपने इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड, आज के इस नए वीडियो में मैं आप लोगों को एक एलआईसी के न्यू प्लान के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, अगर मान लो कि 2024 में आप इंटरेस्टेड हो, आप अपने लिए एक एलआईसी खुलवाना चाहते हो, तो आज के इस वीडियो में दोस्तों एलआईसी से रिलेटेड मैं आप लोगों को एक अच्छा प्लान के बारे में बताने वाला हूं। जो प्लान की आप ये 2024 का दोस्तों प्लान है, ये प्लान लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को ये स्कीम के बारे में, जो एलआईसी का ये नया प्लान है, इसके बारे में सारा कुछ बताऊंगा, जो नया पॉलिसी है दोस्तों ये। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप एलआईसी का ये जो प्लान है उसका नाम जान लीजिए। दोस्तों, ये एलआईसी का प्लान का नाम है lic new Jeevan Anand plan number 915। ये दोस्तों एलआईसी का प्लान का नाम है। मैं आप लोगों को ये प्लान से रिलेटेड सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं, ताकि आप लोगों का सारा डाउट क्लियर हो जाए। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो स्किप करके देखते हो तो आप लोगों को समझ में कुछ नहीं आएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है दोस्तों lic new Jeevan Anand. उसके नीचे दोस्तों ये देख सकते हो लिखा हुआ जैसे lic new Jeevan Anand plan number 915। दोस्तों, ये प्लान का नंबर वगैरह है, ये प्लान का आपका नाम है और ये नंबर है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को एक चीज दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो जैसे लिखा हुआ है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब कौन कौन एलिजिबल है ये प्लान को करवाने के लिए, कौन लोग करवा सकते हैं ये प्लान को, उसके बारे में दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप यहाँ पर देख सकते हो मिनिमम एंट्री एज तो 18 साल होना चाहिए दोस्तों। कोई भी अगर ये प्लान को लेना चाहते हैं, जैसे कि एलआईसी में पैसा जमा करना चाहते हो, तो उनका मिनिमम एज 18 साल होना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों अगर मैक्सिमम एज का बात करेंगे तो ये मैक्सिमम एज दोस्तों 50 साल का उनका रहना चाहिए, तभी ये एलआईसी ले सकते हैं। मतलब मिनिमम 18 से शुरुआत है और मैक्सिमम 50 साल के लोग हैं जो कि ये प्लान को एलआईसी का अगर चाहते हो वो तो करवा सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो जैसे मैक्सिमम मैच्योरिटी एज, मतलब मान लो दोस्तों कोई एलआईसी के प्लान लेते हैं जैसे 50 साल पे, 45 साल पे, तो उन लोगों का मैक्सिमम जो मैच्योरिटी डेट होना चाहिए, मतलब मैक्सिमम मैच्योरिटी एज तो उन लोगों को 75 साल का होना चाहिए। तो मतलब वो जोड़ लेंगे अपने जितना साल हो रहा उसके अकॉर्डिंग दोस्तों, जब उनका एलआईसी का मैच्योरिटी डेट पूरा होगा तो उनका 75 साल तक मैक्सिमम होना चाहिए। उससे कम होगा दोस्तों चलेगा, लेकिन उससे ज्यादा नहीं। उसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हो जैसे कि मिनिमम यहाँ पर देख सकते हो मिनिमम अमाउंट दोस्तों 1 लाख तक का ये मतलब आप एलआईसी को खुलवा सकते हो, मिनिमम है दोस्तों, मैक्सिमम का भी मैं बात करूंगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि एक चीज और लिखा गया है यहाँ पर मैक्सिमम, तो मैक्सिमम कितना भी आप ले सकते हो दोस्तों, यहाँ पर लिमिट नहीं दिया गया है, नो लिमिट देख सकते हो दोस्तों लिखा गया है।
उसके अलावा दोस्तों ये पॉलिसी का समय कितना होने वाला है, आप कितना कितना समय के लिए खुलवा सकते हो। जैसे तो आप एलआईसी के बारे में जानते होंगे दोस्तों, एलआईसी लॉन्ग टर्म के लिए होता है। तो आप देख सकते हो दोस्तों एलआईसी का ये जो पॉलिसी आप पंद्रह साल के लिए खुलवा सकते हो। उसके अलावा दोस्तों पैंतीस साल है मैक्सिमम पॉलिसी टर्म, पंद्रह साल से लेकर पैंतीस साल तक का मतलब आप ये एलआईसी में पैसा जमा कर सकते हो। मतलब पंद्रह साल मिनिमम है और पैंतीस साल मैक्सिमम है दोस्तों। पंद्रह से लेकर पैंतीस साल के कोई भी एक प्लान को आप ले सकते हो। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूंगा आप लोगों को ग्रेस पीरियड के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो साफ साफ लिखा हुआ तीस दिन से लेकर पंद्रह दिन का आप लोगों को ग्रेस पीरियड भी मिलेगा। मान लो दोस्तों आप लोगों को पैसा जमा करने में लगभग कुछ दिन डेट मतलब डेट पे जमा नहीं कर पाते हो, लेट हो जाता है, तो उसमें आप लोगों को तीस दिन से पंद्रह दिन का आप लोगों को ग्रेस पीरियड मिलने वाला है। उसके अलावा दोस्तों देख सकते हो एक मेन चीज मैं बता रहा हूं आप लोगों को, यहाँ पर दोस्तों एक चीज देख सकते हो, यहाँ लिखा हुआ लोन अगेंस्ट पॉलिसी। तो दोस्तों मान लो जैसे कि ये आप एलआईसी को करवाते हो तो मिनिमम दोस्तों एक लाख का है, मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं है, दस लाख का भी आप करवा सकते हो। तो दोस्तों अगर मान लो कि बाई फ्यूचर मतलब फ्यूचर में आप लोगों को कोई जरूरत पड़ गया, लोन का जरूरत पड़ गया, आप लोगों के पास पैसा नहीं है उस टाइम, तो उस टाइम दोस्तों ये एलआईसी से आप लोन भी ले सकते हो। लेकिन लोन लेने के लिए दोस्तों आप लोगों का एलआईसी मिनिमम दोस्तों आप लोगों का दो साल तक जमा होना चाहिए। मान लीजिए जैसे कि ये पंद्रह साल का एलआईसी है, पंद्रह साल का ये एलआईसी आप लोगों का इसमें से दो साल जमा होना चाहिए, तो आप लोगों को ये एलआईसी में से लोन मिल जाएगा। कितना भी है दोस्तों, मान लो जैसे कि ये आप एलआईसी दस लाख का करवाए तो पचहत्तर परसेंट आप लोगों को लोन मिल जाएगा एलआईसी से। लेकिन उसके लिए आप लोगों को दो साल तक मिनिमम दो साल तक जमा करना होगा अमाउंट को एलआईसी का। तो ये दोस्तों बहुत अच्छा बेनिफिट है, क्योंकि फ्यूचर में आप लोगों को मान लो पैसा का जरूरत पड़ेगा तो लोन वगैरह सारा कुछ ले सकते हो। उसके अलावा दोस्तों देख सकते हो जैसे <clears throat> डेथ बेनिफिट, दोस्तों दुर्भाग्यवश देख सकते हो जैसे कि ये डेथ बेनिफिट भी है। मान लो दोस्तों किसी का दुर्भाग्यवश डेथ हो जाता है एलआईसी का, तो दोस्तों एक सौ पच्चीस परसेंट यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों साफ साफ लिखा गया है कि एक सौ पच्चीस परसेंट का बेनिफिट मिलेगा। जैसे मान लो दोस्तों कि आप दस लाख का पॉलिसी लिए हो एलआईसी का, ठीक है, भगवान ना करे दोस्तों अगर किसी का मतलब जो प्लान को खरीदे ये एलआईसी का दस साल के लिए मतलब जमा करना रहता पैसा, मान लो वो दो साल तक चला है, तीन साल तक एलआईसी को चले, उनके बाद उसका डेट हो गया, तो एक सौ पच्चीस परसेंट उनको रिटर्न मिलेगा वापस। मतलब मान लो दस लाख का आप लोगों का एलआईसी है, आप लोग दो साल जमा किए हो, दो साल जितना भी अमाउंट जमा हुआ उससे मतलब नहीं, आप लोगों को अगर मान लीजिए किसी का डेट हो जाता तो एक सौ पच्चीस परसेंट मिलेगा। तो दस लाख का है तो दोस्तों आप लोगों को बारह लाख पच्चीस हजार रुपया मिलेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों साफ साफ लिखा गया है एलआईसी का बेनिफिट। दोस्तों देखिए एलआईसी का बेनिफिट ज्यादातर होता है इसी सब चीज में, ये एक इंश्योरेंस टाइप का दोस्तों। मान लो अगर भगवान ना करे ऐसा हो किसी का डेट हो जाता है तो एक सौ पच्चीस परसेंट आप लोगों को मिलने वाला है एलआईसी से। तो ये काफी अच्छा एक बेनिफिट होता है। ऐसे दोस्तों मान लो किसी का नहीं होता एलआईसी, किसी का डेट हो गया तो उनको कुछ नहीं मिलता है, अगर एलआईसी वगैरह कुछ नहीं रहा तो अगर इसमें करवाए हुए रहते तो ये फायदा होता, उनको तो भले नहीं होगा लेकिन उनके फैमिली को होगा। तो ये काफी दोस्तों अच्छा मतलब बेनिफिट आप लोगों को मिलने वाला है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो जैसे मैं बात करूंगा ये बेनिफिट मतलब डेट वगैरह का बेनिफिट वाला है। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, मान लो आप लोग 10 लाख का एलआईसी लिए थे, मतलब एलआईसी में पैसा जमा किए थे 15 साल के लिए 10 लाख रुपया, तो 10 लाख को दोस्तों आपको 15 साल में मतलब 15 साल में डिवाइड हो जाएगा। 15 साल में मतलब हो गया दोस्तों 15 साल में डिवाइड ये पैसा। उसके अलावा आप मंथली वगैरह में भी ले सकते हो, जैसे मंथ में जमा कर दिए कुछ पैसा 2000 4000 आपको 15 साल तक करना होगा। उसके अलावा दोस्तों अगर आप क्वार्टरली में चाहते हो, अगर मान लो आप क्वार्टरली लेना चाहते हो, जैसे कि तीन तीन महीना पे लेना चाहते हो तो 3 महीना के लिए भी ले सकते हो। उसके अलावा हाफ ईयरली भी होता है दोस्तों, अगर मान लो आप छह छह महीना पे पैसा जमा करना चाहते हो तो छह छह महीना पे भी कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों एनुअली होता है। एनुअली का मतलब दोस्तों हर एक साल मान लो जैसे अमाउंट पंद्रह लाख, दस लाख आप लोगों को जमा करना है 15 साल तक, ठीक है, तो आप लोगों को 10 लाख 15 साल तक जमा करना है, तो एक एक साल में आप कुछ एवरेज मतलब यहाँ पर बता दिया जाएगा आप लोगों को, वो अमाउंट को हर एक साल 15 साल तक जमा कीजिए। बाई चांस दोस्तों भगवान ना करे कि मान लो अगर आप तीन चार साल, तीन चार साल पैसा को जमा किए थे, आप लोगों को 10 लाख का ये एलआईसी था, 3-4 साल जमा हुआ था आप लोगों का पैसा, उसके बाद मान लो भगवान ना करे ऐसा किसी का डेट हो जाता है, तो उन लोगों को यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों साफ साफ लिखा गया कि 12,25,000 रुपया मिलने वाला है। उसके अलावा दोस्तों मैं बात करूंगा मैच्योरिटी डेट पर, तो मैच्योरिटी डेट पर देख सकते हो दोस्तों ये एलआईसी का यहाँ पर दिया गया है, जैसे कि मैच्योरिटी डेट पर भी आप लोगों का जितना पैसा मिलेगा वो प्लस आप लोगों को कुछ इंटरेस्ट वगैरह बोनस वगैरह हमेशा एलआईसी से दोस्तों आते रहता है। उसके अलावा दोस्तों एक चीज और देख सकते हो यहाँ पर आप, जैसे कि मैं प्लान के बारे में आप लोगों को बताया था, यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों यहाँ प्लान के बारे में बताया गया। अगर आप मंथली प्लान लेते हो तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो लिखा गया फर्स्ट ईयर मंथली प्लान अगर लेते हो तो फर्स्ट ईयर आप लोगों को 5,390 रुपया जमा करना होगा 15 साल तक, और दूसरा साल से दोस्तों आप लोगों को पैसा जमा करना होगा 5,274 रुपया, और दोस्तों उसके बाद से आप लोगों को 5,160 रुपया के आसपास आप लोगों को जमा करना होगा। उसके अलावा दोस्तों अगर मान लो कि जैसे आप क्वार्टरली में लेते हो, यहाँ पर देख सकते हो क्वार्टरली है, तो क्वार्टरली में भी आप पैसा को जमा कर सकते हो। ये फर्स्ट साल के लिए है तो फर्स्ट साल दोस्तों आप लोगों को 16,171 है, और सेकेंड साल का बात करेंगे तो दोस्तों 15,823 रुपया है, और उसके बाद आप लोगों को क्वार्टरली में हर एक मतलब क्वार्टरली में जमा करना होगा 15,475 रुपया। उसके अलावा दोस्तों मैं हाफ ईयरली के बारे में बात करूंगा तो यहाँ पर हाफ ईयरली का देख सकते हो दोस्तों दिया हुआ, जैसे फर्स्ट आप लोगों को देख सकते हो 2004 रुपया जमा करना होगा, और सेकेंड ईयर आप लोगों को एक, इकतीस हजार तीन सौ पंद्रह रुपया, और उसके बाद अगर बात करेंगे हम जैसे कि उसके बाद वाला हाफ ईयरली में तो आप लोगों को 30,626 रुपया जमा करना होगा 15 साल तक। उसके अलावा दोस्तों ईयरली भी, ईयरली भी देख सकते हो, पहला साल का जैसे बात करूंगा मैं 63,329 रुपया, उसके बाद सेकेंड ईयर से आप लोगों का इकसठ हजार नौ सौ साठ रुपया के आसपास है। उसके अलावा दोस्तों हर एक साल आप लोगों को साठ हजार साठ सौ साठ हजार छह सौ दो रुपया जमा करना पड़ेगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि मैच्योरिटी डेट का भी सारा कुछ लगभग दिया गया है। आप लोगों को मैच्योरिटी मैच्योरिटी डेट पे इतना अमाउंट मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो डेथ बेनिफिट है एक लाख बारह हजार रुपया। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जैसे देख सकते हो साफ भाषा में लिख दिया गया है, इस जगह पे देख सकते हो 125% आप लोगों को बेनिफिट मिलने वाला है अगर डेट किसी का रेयर भगवान ना करे हो जाए तो। उसके अलावा दोस्तों सारा कुछ यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि दिया हुआ है। तो दोस्तों ये सब तो सारा चीज ये प्लान के बारे में हो गया डिस्कशन। तो दोस्तों अगर मान लो ये प्लान को करवाना चाहते हो तो आप मेरे से एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और भी अगर अगर आप लोगों को डिटेल्स जानना होगा तो मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं आप लोगों को सारा कुछ बता दूंगा। और दोस्तों ये एलआईसी करवाना होगा तो एक बार मेरे से आप पूछ लीजिएगा कमेंट बॉक्स में, मैं आप लोगों को सजेस्ट कर दूंगा। अच्छा एक एलआईसी एजेंट है, वो आप लोगों के घर पे जाके सारा कुछ आप लोगों को समझा देंगे। तो थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद। मैं मिलता हूं आप लोगों से अगले वीडियो पर।